Hello and welcome friends. Excel में समस्या होती है मिडिल अलाइन की। देखिए यहाँ पर आपको मिल जाता है लेफ्ट अलाइन, यहाँ पर आपको मिल जाता है सेंटर अलाइन और यहाँ पर आपको मिल जाता है राइट अलाइन। तो इन मिडिल अलाइन का क्या है, मिडिल अलाइन कैसे करें, तो आज उसी के बारे में बात करेंगे और वही शॉर्टकट की बताऊंगा। ठीक है, मिडिल अलाइन का मतलब कि ना ऊपर ना नीचे। ठीक है, इसमें देखिए ये नीचे की तरफ शिफ्ट है। अगर मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ रो की साइज को, हाइट को, तो ये देखिए नीचे आपको दिखाई पड़ेगा। तो इसको मिडिल कैसे करेंगे, तो मिडिल करने की शॉर्टकट की होती है Alt HAM। जैसे ही प्रेस करेंगे तो ये देखिए ये ऑटोमेटिक मिडिल अलाइन हो जाता है। किसी को भी आप करके देख लीजिए, यहाँ से जाइए, यहाँ से इसको करके देखते हैं। तो इसको थोड़ा सा बड़ा किया मैंने, तो देखिए अभी भी ये क्या है, नीचे है। तो Alt HAM जैसे ही प्रेस करेंगे तो ये मिडिल में अलाइन हो जाएगा, ना ऊपर ना नीचे, एकदम बीच। और सेंटर अलाइन क्या होता है, सेंटर अलाइन का मतलब कंट्रोल ई प्रेस करते हैं तो सेंटर अलाइन हो जाता है, या आप यहाँ पे क्लिक भी कर सकते हैं। ये देखिए ये क्लिक किया ना तो ये देखिए बीच में चला जाता है। आ रही बात समझ में?